नमस्कार दोस्तों मैं गोरव सर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अध्यन कोचिंग पॉइंट में तो दोस्तों आज का टोपिक है फरवरी करंट अफेर 2019 इसके टोप से होने वाली बिमारियों को क्या अधिकारिक नाम दिया है तो सही आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर एक कोविट 2019 कोविट 2019 इसकी फुलपॉम क्या होती है कोरोना वायरेस डिसीज 2019 यह आपको ध्यान रख लेना है नेक्स कुश्चन आपका आजाता है हाली में हाली में नोसे दुआरा प्रिशिडेंट्स कलर अवार्ड प्रदान किया गया है तो सही आंसर हो जाएगा इसका ओप्शन नमबर वन आई एनस सिवाजी आई एनस सिवाजी को प्रिशिडेंट्रल कलर अवार्ड प्रदान किया गया है और इसे अचीव किस ने किया है इसके जो हैड है नि को दिया गया है गुजरात की पुलिस को यह आपको दिहान रखना है मौश इंपोर्डेंट कोशन है कहीं से भी पूछा जा सकता है नेस्ट कोशन यह 1945 में कमेशन किया गया था आए नसे वाजी नेस्ट कोशन है किस देश ने फिलिप बार्टन को भारत में अपना नियुक्त किया है तो सही आंशर होगा इसको नमबर थर्ड बिर्टेन ने फिलिप बार्टन को भारत में अपना उच्चायुक्त किया है और बिर्टेन के अगर बात करें तो वहां के परदान मंत्री बोरिस जोंसन और कैपिटल लंदन हैं आपको पता ही है और करंशी कुष्ट रोग के खिलाब किये गए प्रियासो हितू अंतराष्ट्य गांधी पुरुषकार से किसे सम्मानित किया गया है तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर टू डाक्टर एनेस धरम सक्तू को अंतराष्ट्य गांधी पुरुषकार दिया गया है और किसके लिए कुष्ट रोग के खिलाफ उन्होंने लडाई लड़के तो क्या कि आ इनोंने यह कुष्ट रोग के खिलाफ उत्रश्ट योगदान के लिए दक यह द्यूवार्शिक पुरुषकार है मतलब दो साल में किसी एक को एक बार दिया जाता है करा ने चाली में किस सहर को यूटिक्थ को दुआरा विश्व द्रोहर कि इस्थाल का परमानपत्र प्रदान किया गया को सभी आंसर हो जाएगा खुप्सन अंबर एक जयपुर को जयपुर को यूटिक्थ को विश्व दरोहर का इस्थल का परमानपत्र प्रदान किया गया है अभी हाली में 2019 के उसमें आंद्रे ओजोले यूनिस्को की हैड यहां पर इंडिया आई थी और उन्हें यूनिस्को को विश्व दरोहर का इस्थल का परमानपत्र प्रदान किया था तो युनिस्को की फुल पॉम की अगर बात करें उनाइटिड नैसन एजुकेशनल साइन्टिफिक एंड कल्चरल ओर्गेनाईशन होता है इसका हैड़कॉर्टर पेरिश में है पेरिश फ्रांस की राजदानी है और इसकी डीजे मैंने आपको बताई है आंद्रे ओजोले ठीक है उन्होंने अभी हाल ही में भारत की यात्रा की थी नैस्ट कॉश्चन आपका आजाता है जम्मू कस्मीर के सारजनिक स्वास्थिय इंजिनिरिंग सिचाई वे बार्ड नियंतरन बदल कर क्या रख दिया है इसका सही आंजर हो जाएगा ऑफ्षन नमबर एक जल सक्थि विभाग तो जम्मू कस्मीर के सारजनिक स्वास्थिय इंजिनिरिंग सिचाई वे बार्ड नियंतरन का विभाग का नाम जो है वो जलसक्ती विभाग रख दिया गया है अब जलसक्ती से एक बात और याद आ जाती है जलसक्ती मंत्रालिय जो अभी मोदी सरकार अगेन जो आई थी उसमें दो मंत्रालिय को मिला के एक मंत्रालिय बनाया गया था कौन-कौन से मंत्रालिय थे वे ज दोनों को मिलाया और जब जाके जल सकती मंत्रा ले और इसके जो मंत्री हैं कोने के मंत्री उसके गईंद्र सिंग सेखावत यह आपको धियान रखना है नेस्ट आपका फरिदाबाद इस्थित राष्टिय वित्य प्रभंद प्रभंधन संस्थान का नाम बदल कर किसके नाम पर रखा गया है तो सही आंसर हो जाएगा option number two अरुन जैटली फैदाबाद जो इस्थित वित्य प्रबंद संस्थान है उसका नाम बदल कर अरुन जैटली के नाम पर रख दिया गया है और अरुन जैटली के अगर बात करें तो इन्हें अभी हाल ही में 2020 के लिए पदव विबोशन के लिए च चुके हैं इनके 2020 के लिए नाम की घोसना हो गई है नेक्स्ट आपका आ जाता है ओसकर पुरुषकार 2020 में किस फिल्म को सरस्रेश्ट फिल्म का पुरुषकार दिया गया है तो सही आंसर हो जाएगा इसका नमबर एक पैरासाइट ओसकर पुरुषकार 2020 में सरस्रेश्ट फिल्म पैरासाइट को चुना गया है अब हम ओसकर के वारे में कुछ कोश्चन से ले लेते हैं ए उसकार अवार्ड 2020 में क्या क्या मिला तो यह सबसे पहली बात तो हैं यह कौन से नमबर को से यह पूintéर फूंश जाता तो 92-92 है नमबर के यह ओ ठीक है और पिकचर ऑवार्ड जो मिला है वह पैररासाइट को मिला हैnd यो फोरन लैंग्वेज की ar फिल्म का अवाड इसे और इसके डारेक्टर जो है वो है बॉंग जून हो बॉंग जून हो इन्हें बैस्ट डारेक्टर का वार्ड भी मिला है यह आप देख सकते हैं बॉंग जून हो को बैस्ट डारेक्टर का वार्ड मिला है और आगे बात करते हैं अगर बैस्ट एक्टर की बात करें तो जोकिन जोकिन फिनिक्स को बेस्ट एक्टर का आवार्ड मिला है और यह किसलिए मिला है इन्हें जोकर मुवी के लिए जोकिन फिनिक्स को बेस्ट एक्टर का आवार्ड जोकर मुवी के लिए इन्होंने जोकर की करोल निवाया था और अगर बेस्ट एक्टर की बात करें तो रनी जे के लवेगर को वो किसलिए मुवी ने जूडी मुवी में च्छाबr किया था चाब एक व्फीचर फिल्म की अगर बात करें तो यह चीजफ से से बीचन सिता अ chairman तो गली बोय को किया था ठीक है प्रतु गली बोय को एंड टाइम पे हटा के दा लास्ट कलर मूवी को नोमिनेट कर लिया गया था प्रतु जीती नहीं वह जीती कौनची अमेरिकन फैक्ट्री ठीक है नेक्स आपका आ जाता है 81 वी राष्टेट टेविल टैनिस चैंपिंशिप में पुरूस एकल का खिताब किस ने जीता तो सही आंचर हो जाएगा option नमबर एक हरमीत देशाई 81 वी राष्टेट टेवल टैनिस चैंपिंशिप में पुरूस एकल का जो खिताब जीता है वो हर्मित देशाई ने जीता है और पूस एकल हर्मित देशाई ने जीता है अगर आप महिला एकल की बात करें तो ये सुतिर्था मुखरजी ने जीता है नेक्स कोशन आपका आजाता है दक्षिन अमेरिका की सबसे उची चोटी माउंट एकांगवा पर चड़ाई करने वाली सबसे कम उमर की बालिका कोन बनी है तो इसका सई आंसर हो जाएगा ओफसे नबर एक काम्या कार्थिक एन माउंट एकांगवा पर चड़ने वाली सबसे कम उमर की महिला बन गई है बालिका बन गई है और यहनों ने काम 12 साल की उमर में किया है महाराष्ट की रहने वाली है महाराष्ट के मातर 12 वर्षी है काम्या कारती के इनने यह रिकोड बनाया है नेक्स कोश्चन आपका आजाता है किस देश की सेना ने दुनिया का पहला बुलूट प्रूफ हैलमेट बनाया है सही आंसर इसको हो जाएगा option no.3 भारत की सेना ने दुनिया का पहला blood proof helmet बनाया है और सेना में किस ने बनाया है major anoop misra major anoop misra ने इसको बनाया है तो यह helmet भारते सेना के major anoop misra ने तयार किया है यह आपको ध्यान रखना है next आपका आजाता है हाली में under 19 wish cup 2020 का आयोजन किस देश में किया गया था तो इसका सही आंसर हो जाएगा option no.1 दक्षिन अफरीका हाली में under 19 cricket wish cup 2019 का आयोजन दक्षिन अफरीका में किया गया और इसे जीता कोन बंगला देश runner up कोन रहा हराया किसको मतलब final में भारत को champion बंगला देश है runner up इंडिया है जर्फिन आपका आजाता जंगली जानवरों के प्रवाजЖातियों के संरक्षन पर CMS में स्कॉप थार्टीन सम्मिलन की मेजवानी भारत ने की अब देखो प्रवाशी मतलब किस तरह से मोटिव क्या था मोटिव उनका यह था कि जो प्रवाशी जंगली जानवर होते हैं इनके इनके आने जाने में इससे कोई दिक्कत नहों तो इनके इन्वार्मेंट को क्या से प्रवार्मेंट में बैथा जाकर को इ। शिन्वार्मेंट में कोई भी दिक्कत ना हो असका एजन फरवरी 2020 में गुज्रात के गांधी नगर में किया गया था गांधी ने कि याद आजाते कि गांजिनगर को पहला केरोसीन मुक्त जिला घोशित किया गया तो यह आपको धियान रखना है कि हाली में नागलेंड की प्रशिद होड़नेवल फैस्टिवल किस अन्या राज्ये में मनाया गया तो इसका सही आंसर होजएगा option number two किरपुरा में देखो नागलेंड का परशिद फैस्टिवल होड़नेवल फैस्टिवल और इसे अब किसी अन्या राज्ये में बनाया तो वह कौन था किरपुरा अगर मैं बात करूं पक्के पागा होड़नेवल फैस्टिवल तो पक्के सब्सक्राइब का प्रमुक्तियोहार है और पक्के पागा नेच्ट वहार होड़नेवल फैस्टिवल नागलेंड का पक्के पागा किसका है और अध्यान रख लेना है नेट्वर्क किस सहर में स्थापित किया जाएगा मुंबाई में बारत का सबसे बड़ा वायू गुनवत्ता निगरानी नेट्रक जो है वह मुंबाई में इस्थापित के जाएगा वहां से वायू को देख सकते हैं कि वायू कितनी पॉल्यूट है दिल्ली की वायू का भी हम पता कर सकते हैं मुंबाई में कल जो कुल है ये 90 वायू गुनवत्ता निगरानी से इंत्र इस्थापित के जाएंगे नेक्स्ट आपका आ जाता है किस राज्य सरकार ने 15 साल से पुराने सरकारी डीजल वानों पर पूरी तरह से रोग लगा दी है इसका सही आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर थर्ड बिहार सरकार ने 15 साल पुराने सरकारी डीजल वानों पर पूरी तरह से रोग लगा दी है नेक्स्ट कुश्चन आपका आ जाता है हाल ही में भारत और किस देश के बीच अजे वारियर नामक स्विक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया तो इसका जो सही आंसर होगा option number third होगा Britain, भारत और बिल्टेन के बीच अजे वारियर नामक सेन्य अभ्यास किया गया भारत और बिल्टेन के बीच एक अभ्यास और होता है कोकन, very important है, बहुत बार पूछा जा चुका है तो कोकन अभ्यास भी इनके बीच होता है इसका अजे बिल्टेन में ही किया गया था और भारत और बिल्टेन के कोकन नामक सेन्य अभ्यास भी काफी important है हाल इमें हाल इमें launch पुष्टक दा थिन माइंड map, book के लेखक कौन है तो सही आंसर हो जाएगा option नमबर एक धर्मेंद्र राय हाल इमें माइंड map, book के पुष्टक के लेखक है वह है धर्मेंद्र राय उन्होंने क्याई बार इन्होंने एक रिकोर्ड और बनाया है उस पर आधारी देंग नेक्स्ट आपका आ जाता है हर्यान सरकार ने चात्रों में पढ़ने की आदतों को बढ़ावा देने के लिए कौन सा अभियान शुरू किया है तो सभी आउप्षन नंबर एक रिडिंग मिश्न हरियाना हर्यान ने इसमें देख Chicago सरकार चात्यों में 150 अभियान क slippery сама चात्रों में और चिक पैंतालीस मिन mismas link रिडिंग नेंच आपका आ जायाए कि किह सिंयर महिला राश्ट्र क्षड चैंप्औनशिप 2020 किस्ने जीती करिए इसका संस्क्राइब होगची हर्याना ने इस को जीता है और हराया किसको घाठिय मैं Hoje अदर खेल university उप क्तेज़गत होगे से हाल के द्यूर धुर तो सही आंसर होगा इसका option number 3 कोची केरल के कोची राजिय में ये किया जाएगा इस शो का आईजन समुन्द्री उत्पाद निर्यात विकास प्रादिकरन के दुआरा किया गया है किज महीला अंत्रिक्स यातरी ने अंत्रिक्स स्टेशन में सबसे लंबा समय बिताने का रिकोड बनाया है सबसे लंबा समय बताने का रिकोर्ड इन्होंने बनाया है इन्होंने अंत्रिक्ष में लगबग 308 दिन रहकर यह रिकोर्ड बनाया है और यह नासा की एस्टरोइट है नेक्ष्ट है हाली में मात्रभुमी बुक ओफ दा इयर 2020 पुरुषकार से कि शे समानित क्या गया है सही आंसर हो जाएगा ओफ्सन नंबर एक विनोज सुकल को समानित क्या गया है विनोज सुकल को यह पुरुषकार की किताब ब्लू इज लाइक ब्लू नेला बिल्कुल नेले की तरह होता है इसके लिए सम्मानित क्या गया है नेक्स्ट आपका पूर राष्टपती एपीजे अब्दुलकलाम की बायोपिक में इनकी भूमिका कौन निभाएगा तो सही आंसर होगा इसका ओप्सेन नंबर टू मुहम्मन अली पूर राष्टपती एपीजे अब्दुलकलाम की बायोपिक में उनकी भूमिका जो है वो मुहम्मन अली निभाएगे और उने इसका पोस्टर भी लेक जो है वो लॉंच कर दिया है मुहम्मन अली ने साउथ हिंडिया फिल्म के अभिनेता है हाले में कलाम की बायोपिक का लुक केंद्रिय मंतरी किसने क्या है ये परकास जावेडकर ने दिल्ली में लॉंच किया है और परकास जावडेकर कौन है परकास जावडेकर सुच्चना येंवं परसारन मंतरी है नेस्ट आपका कि शेयर में ओध्योगिक प्रदर्शनी इंजिन एक्सपो 2020 का आयोजन किया गया है तो इसका सज्चान से रोजेगा ऑप्शन नमबर थर बडोद्रा गुजरात के बडोद्रा में इंजिन एक्सपो का 2020 का आयोजन किया गया तरह से मैं आगर बात करूं एक एख सब्सक्राइटः़ देने के लिए इंजिन एक्सपो का आपका उत्तर पर्देस के किस किस के पूलिस ने ओप्रेशन नकिल सुरू किया है तो इसका सियांत्र रोजा यगा ओप्शन नमबर थर गार्ध बाद उत्तर प्रदेश की गाज़ेबाद पुलिस ने ओपरेशन नकेल को शुरू कर दिया है ओपरेशन नकेल देखो होता है क्या है जिससे कि आपके ओटो ड्राइवर होते हैं इनके दुवारा बढ़ता आ जाता है तो अगर कोई भी क्राइम इन ड्राइवर कर देते हैं को चार डिजिट के एक नंबर लगाया जाता है इनके अगर आप उस चार डिजिट के नंबर को डालते हैं नेट पे तो उसके बारे में उस ड्राइवर के बारे में सारा इन्फोर्मेशन आपको मिल जाएगी जिससे उसको पकड़ने में आसानी होगी और इससे पहले यह जो है बिहार सरकार में पटना पुलिस नहीं काम किया था नेक्स इस अभियान के त्यात ओटो वालों को ओटे वालों के कारण हो रहे अपरादों को रोग लगाने के लिए हर ओटो पर चार अंकों का नंबर अंकित किया जाएगा और जिससे ओटो ड्राइवर की पूर जानकरी दरदे नेस्ट आपका अधा कि संस्थान ने भाबा क वाच नामक बुलिट प्रूफ का जाकेट का जुन्मान क्या है वह बार्क ने क्या है बार्क की फुल पॉम होती है बाबा एटोमिक रिचर्ट सेंटर इस बुलिट प्रूफ जैकेट की खास बात यह है कि यह बहुत हलकी है जिसका वजन जो है 6.8 किलोग्राम है जो अभी सब्सिद्दा नीज गए लिए कुटूम्शिश्री होटल करने का निद्णे लिया है और यह जो है 25 रुपे में आपको बर्फिट खाना मिलेगा एक्थालिय आपको मिलेगी डीक है इसी तरह कि महाराश् deixar कार नहीं वी निकाले थी जो थी शिवजी शिवजी भोजनके नाम से थी और उसमें 10 रुपे में आपको ँब्पत खाना मिल रहा गया तो इसका सही आंचर हो जाएगा option नमबर एक भोवनेश्वर वेंस्टेक आपदा प्रबंद अभ्या अभ्याज जो है वह आपका उडिशा की राजदानी भोवनेश्वर में किया गया है ठीक है वेंस्टेक की अगर हम बात करें तो वेंस्टेक की फुल फूम है पहले त तो मतलब कहने का यह है वेंस्टेक में लगबख साथ देश हैं जिनके मैं नाम आपको नीचे बता देता हूं इसमें कौन-कौनचे बंगलादेश भूटान इंडिया म्यंमार नैपाल और स्री लंका थाइलेंड यह कुल मिलाके यह है ठीक है तो यह किया गया है इंडिया क प्रशुकर भूनेश्वर में नाक्स आपका कोशन आ जाता है विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम की चेर में बनाया जा रहा है इसका सभ्यान जरोगा ऑप्षिन नंबर एक गुजरात में बनाया गया है तो इसका नाम है एक लाग दसजार है यहां यहां एक लाग दस जार से भी ज़्यादा लोग इसमें बैठ सकते हैं के समय अच्ट कोस्चन्स आपका आ जाता ही हाली में किस व्यक्ति को ब्रितेएट के नधे विभिसमथं के रूप में न्युक्त किया गया है मत तो नहीं से ज इसनक को ऊप्रशन note रिष्य सुनक को अब ten के नभितमंथरी के रूप में न्युक्त किया गया है यह भादते करें तो रिशी सुनक की पहचान के बारे में तो यह इंफोसिस के जो चेयर्मेन हैं को फाउंडर है नारायन कृष्ण मूर्थी उनके दामाद है ठीक है तो नेक्स्ट कोशन की अगर हम बात करें रिशी सुनक पाकिस्तानी मूल के साजित जाविद को रिपलेज करेंगे साज नंबर एक मनप्रीश सिंग मनप्रीश सिंग को अंतराष्ट्य होकी महासंग दुआरक कि जो है वो 2019 दुआरा नामित किया गया है और मनप्रीश सिंग भारतिय पुरुष होकी टीम के कप्तान है नेक्स्ट आपका आ जाता है किस राज्य में देश का पहला गिलास फ्लोर सस geois सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थार उत्राखंड छोड़ा आजाये इस लिखाए के बार में यह सौड़ा दी बनाया जाएगा गौं लंबा ही जो 132.3 मीटर होगी नेक्ट कोश्चन आपका आजाता है किस राज्य सरकार ने CFL और फिलामेंट बलब की विक्री पर पूरी तरह से प्रतिबन लगाने की गोशना की है तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर थर्ड केरल सरकार ने केरल सरकार ने CFL और फिलामेंट बलब की विक्री पर पूरी तरह प्रतिबन लगा दिया यह जो योजना शुरू करी गई है यह इसलिए शुरू करी गई है ताकि इलेक्ट्रिक का जादे से जादे से जादे सेव हो सके लेक्ट्रिक को जादे जादे बचा सके विजली को विद्धित को तो उसकी जगह आप LED वल्ब जो है और कम से कम इनोंने धाई क्रोड बल्ब का स्टोक पहले ही लगा दिया है तो यह शुरू किया गया है और यह बैन जो है राज्य सरकार ने नौंबर 2020 से पूरी तरह से अर दिवसोсь गैju तो दिवस जो है थेरह फरवरी को मनाया जाता है हैं कि इसकी थीम के आठीज बार रेडियो एंट डयावर्शिटी विरिष्जिटी विश्टिफि फियर्ण जिर्ड वन Jetzt की नेक्ट कोस्ट्छन आपका यह एता है राश्ट्य सीथ कालिन खेलोगा। कि य जहर में किया गया तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओप्षान नमबर टू गुलमर्ग राश्ट्य सीथ कालिन खेलो का आयोजन जो है वो गुलमर्ग में किया गया जो की जम्मुकस्मीने स्थित है नेक्स्ट आपका जाता है हाली में पहला खेलो इंडिया आइस होकी टूर्णामेंट 2020 का आयोजन कहां किया गया तो सही आंसर हो जाएगा ओप्षान नमबर एक लद्धाक पहला खेलो इंडिया आइस होकी टूर्णामेंट 2020 का जो आयोजन किया गया है वो लद्धाक में किया आइटी बीपी इंडो तिबतन बोडर पुलिस को हराया है नेक्स्ट आपका आ जाता है अंतराष्टे ओलम्पिक समीदी ने किस भारतिय कोच को लाइफ टाइम अचीविमेंट अवार 2019 से सम्भानित किया है तो सही आंसर उसका हो जाएगा ऑप्सेन नमबर टू पुलेला गोपी चंद को अंतराष्टे ओलम्पिक समीदी आई योसी ने भारतिय कोच हैं पुलेला गोपी चंद को उन्हें लाइफ टाइम अचीविमेंट 2019 से सम्भानित किया गया और यह पीवी सिंदू के भी कोच है बारतिय बैडमिंटन कोच हैं पीवी सिंदू के भी कोच हैं नेस्ट आपका आई था 10-18 फरवरी तक किस मंत्रालिय द्वारा भारत एक भारत स्वेष्ट भारत अभियान चलाया गया है तो इसका स्यान जरू जाएगा ऑफ्शन नंबर एक सूस्रा इम परसारन विभाग द्वारा 10-18 फरवरी तक के बीच जो है एक भारत स्वेष्ट भारत अभियान जो है वो सूस्राय परसारन विभागने चलाया है और जो इसके मंत्री है वो मैंने आपको बताया था परसार सुरी परकास जावडे कर यह अभियान राष्टे को बल देने के लिए चलाया गया है कि एक भारत स्वेष्ट भारत नेस्ट आपका है सत्य सत्य पार कर सकने वाली मिसाइल प्रनास को कौन विक्षित करेगा जिसकी मारक चमता 200 किलोमेटर होगी इसका सही आंसर हो जाएगा का ओप्सण नमबर 2 DRDO DRDO इसको विक्षित करेगा है अगर यह मिसाइल जो DRDO के अगर फूल फूम की बात करें डिफैन्स इस आच हैं डवलप्मेंट और और इसे और यह जो भालती है थल से न और वायू से न दोनों पर दोनों ही प्रियोग इसे कर सकेंगी इस मिसाइल को औप्शन नमबर 1 आधित्य महता पोने में आएजित राष्ट्य सणूंगर चेंपियंशिप के पुरुस वरगे विजयता आधित्य महता है और जिनोंने हराया किसको पंका जाडवानी जो रनर प्रहे हैं आजित्य मैधा ने फाइनल में पंका जाडवानी को हराका ट्रोफिय अपने नाम किये है नैस कोश्चन है कि इस देश ने पार्थ नामक विश्व का सबसे सस्ता गन सोट लेक लोकेटर बनाया है सही आंसर हो जाएगा ओप्सन नमबर थर्ड भारत भारत ने पार्थ नामक नाम भी आद रखना है आपको पार्थ नामका विश्व का सबसे सस्ता गन सोट लोकेटर बनाया है और यह लगबग 400 मिटर की दूरी से बुलेट को डिटेक्ट कर सकता है मतलब रिशर्ट ढोंड सकता है कि 400 मिटर की दूरी पर कोई बुलेट कहां पर लगी हुए ठीक है केंद्र सरकार ने प्रवाशी भारतिय केंद्र का नाम बदल कर क्या रख दिया है तो सही आंसर इसका हो जाएगा option number 1 सुस्मा स्वेराज भवन केंद्र सरकार ने प्रवाशी भारतिया केंद्र का नाम बदल कर सुस्मा स्वेराज भवन रग दिया गया है अगर सुस्मा स्वेराध की बात करें जिस तरह से अरुन जैटली को मरने के बाद dhannin में दो नों एकस पार उयते अरुन जैटली और सुस्मा स्वेराज तो दोनों को ही पदम विपूसन के लिए चुना गया है सुस्मा स्वेराज भारत की पूर विदेश मंत्री थी 2019 मेन का निधन हो आता है 2020 मेने पदम विभुशन के लिए चुना गया है नेस्ट आप का जाता है हाली में किसे अखिल भारतिय सत्रण संग का अज़्यक्ष्य चुना गया है तो सही आंशर इसका हो जाएगा ओफशन नंबर एक अजे पतेल हाली में अजे पतेल को विए अखिल भारतिय सत्रण संग का अबज़्यक्ष चुना गया है अगर हम तिरंदाजी संकी अगर बात करें तो तिरंदाजी संका किसे चुना गया है तिरंदाजी संका चुना गया है अरजुन मुंडा को जहां दखना है यह भी किस राज्य सरकार ने गिरते भूजल इस्तर को सुधारने के लिए भूजल अधिनियम 2020 को मंजूरी दी है इसका सही अंसर हो जाएगा ओप्से नमबर टू उत्तर परदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश सरकार ने गिर्टेव भोजल को सुधारने के लिए 2020 के लिए मंजूरी दी है हाल इमे किस राज्ये में गोरिला पेडरा मरवाही नामक नया जिला बनाया गया है नाम तो काफी बड़ा है तो सही आंसर हो जाएगा ओप्सिन नमबर थर्ड चत्तिश गड़ चत्तिश गड़ में गोरिला पेडरा मरवाही नामक नया जिला बनाया गया है और अब इसमें कुल 28 जिले हो गए हैं चत्तिश गड़ में नेक्स्ट उप्राष्ट पती एम वेंकाय नाडू ने चाइल्ड ओफ डेस्टिनी नामक पुस्तक का विमोचन किया है यह किसकी आत्मकता है और अब उप्राष्टी वेंकाय नाडू ने तो सही आंसर इसका हो जाएगा ओप्सिन नमबर थर्ड परणम मुखर जी प्राष्ट पती एम वेंकाय नाडू ने चाइल्ड ओफ डेस्टिनी नामक पुस्तक का विमोचन किया है और यह प्रणम मुखर जी भारत के पूरो राष्ट पती की जो है आत्मकता है नेक्स्ट है हाली में लॉंच एक कैमेस्ट्री एक कैमेस्ट्री एंड पुस्तक के लिखक कौन है तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर एक डॉक्टर के के खंडेलवाल जो है एक कैमेस्ट्री एंड डाइजेस्ट्री एक के किताब वाईव प्रदोशन को रोखने के लिए और उसको कम करने के लिए उस पर आधारित है कि वाईव प्रदोशन कैसे रोके और कम हो जिसे हाली में हर्याना के सिम मनौलाल खट्र ने इसे लौंच किया है अंतराष्ट्य होकी महासंग द्वारा 2019 की सरुसरेस्ट उदेमान महिला खिलाड़ी किसे चुना गया है तो इसका सही आंसर ओप्सर नमबर थड हो जाएगा लाल रेश्मीयामी को चुना गया है है औब यह लाल यह कहा कि है मिजोर्म कि है कोकी प्लेयर नए श्व में राष्टे जल सम्मेलन का राजन किया गया चेह्स जलसे मिलन जो हैं कि से में किया गया यह कुश्ण से आपके लिए है आपको कमेंट बौक्ष में इसका अंसर बता नहीं और इस पर घट्टे भूजल की चर्चा की गई थी फरवरी 2020 में किसने LinkedIn के CEO पद से स्थीपा दे दिया है तो इसका सही आंसर हो जाएगा option नमबर एक जेफ वैनर जेफ वैनर ने LinkedIn के CEO पद से स्थीपा दे दिया है और जेफ वैनर जो आप company के chairman का पद समा लेंगे और अब जो रयान रोसलेंड की है रोसलेंड की वो इसके CEO होंगे chairman हो जाएंगे अब जेफ विनर नेक्स्ट कोशन है चिटेट्चू वातानावे जो दुनिया के सबसे उम्र दराज पूरुस हैं वैं किस देश से हैं इसका सयांजर हो जाएगा option नमबर थर्ड वो जापान से थे और यह 113 साल की उम्र में इनकी death हो गई है अब वो नहीं रहे हैं ठीक है पीजेंज नमबर एक फेस्बूट ने फइस्बूट ने वी तिंग डिज्टन नाम क्डिजेटल साक्षर्था अभ्यान सुरू किया है और उसाम के अब के तहищा होगा भारत के एक हैद्राबाद हैद्राबाद मैट्रों दूसरा देष का सबसे बड़ा मैट्रों सिर्ण बन गया और दूसरा एक को सैंसे दोर 저희 पहला कॉन दिल्ली मैट्रों कि आपको ध्यान रखना है बाध क्ष परोड़ा नेमें City विदूरіти Mainly तक किसके दुआरा वित्य साक्षर्टा सब्ता 2020 का आयोजन किया जाएगा तो इसका सही आंजर हो जाएगा ओप्शन नंबर एक भारती रिजोर बैंक भारती रिजोर बैंक के दुआरा 10 से 14 फरवरी तक वित्य साक्षर्टा सब्ता 2020 का आयोजन किया जाएगा और जो इसकी थीम है MSME, MSME का मतलब क्या होगा Medium, Small and Micro Enterprise, उन पर जोड दिया जाएगा Next question आपका आजाता है, हाली में किस राज्ये में पहले दिशा पुलिस स्टेशन की सुरुवात की गई है इसका सही आंसर हो जाएगा, Option No.2 आंद परदेश आंद परदेश राज्ये में पहले दिशा पुलिस स्टेशन की सुरुवात की गई है दिशा पुलिस स्टेशन जो इसलिए किया गया है जो महिला सेक्स्वल हरास्मेंट होता है या महिलाओं पे होने वाले अत्यचार है तो वो जाके अपने रिपोर्ट इसमें लिखा सकते है तो उन पर डारेक्ट कारवाई इस इसी काम के लिए इसको बनाया गया है दिशा पुलिस या आंद परदेश के सेयर के राजा महेंदर वर्दम में किया गया है आंद परदेश के नेक्स्ट आपका दिल्ली विदान सबस्वा चुनाओ 2020 में किस पार्टी ने सरवाधिक जीतों पर जीत दर्ज की थी तो सही आंसर ओप्शन नमबर एक आम आदमी पार्टी 62 सीट ठीक है और भाजपा आठ सीट और बाकी किसी को नहीं टोटल 70 सीट है विदान सबस्वा चुनाओ में 72 आम आदमी आपने और आठ बीजेपी ने नेक्स्ट कोश्चन आपका आ जाता है विश्व इसपात संग आंकडो के अनुसार 2019 में क्रूड स्टील के उतपादन में भारत का कौन सा इस्थान रहा है तो इसका जो सही आंसर रहेगा ओप्शन नंबर तू बारत का जो ऐस दूतरे स्थान रहा है दो पहले नंबर को नह पहले नंपर चीन है और नेस्ट कोश्चन आपका आ जाता है हाली में इलखनाओं में हुए डिफेंस एक्स पो दोहरूजर में बताया ता दिफेंस एक्सपों लख्माओं में हूए मैं जी ảiनमिक्स प्राइवेट कम्पनी में औरुड़वेट कौन सी विष्वाifice को पड़धे संक्या गया है है तो शपी या एकанता के एक्षिण किस राजे सरकार ने गाउं में मान्चित्रन के लिए ड्रोन का उप्योग करने का फैंसला लिया है किस राज्य सरकार ने के लिए ड्रोन का फैंसला लिया है तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर एक मध्या पर्द्य सरकार दोरा गाउं के मांचितरन के लिए ड्रोन का उपयोग किया जाने का फैंसला लिया है नेक्स कोश्चन आपका यह है कि उपराश्टपती एम वेंके अनाड़ो ने चाइल्ड ओफ डेस्टिनी नामक पुस्तक का विमोजन किया गया था यह किसकी आत्मकता है तो इदे को गलती से मैंने परणा मुखर्जी लगा दिया था परन्तु यह नहीं है इसका है के राम कर्शन राओ के राम कर्शन राओ जो है उनकी यह आत्मकता है जो एम वेंके अनाड़ो ने इसको लौंच किया है ठीक है नेक्स कुश्चन आपका आजाता है कि हाली में विदेशी फुटबोल किलब से जुड़ने वाली पहली भारतिया महिला कौन बन गई है तो सही आंसर हो जाएगा इसको ऑफशन नमबर एक बाला देवी हाली में विदेशी फुटबोल किलब से जुड़ने वाली पहली भारतिया महिला जो है वो बाला देवी बन गई है तो इन्होंने जोइन किया है सी जोइन से स्कॉर्टिस रेंजर वोमेन फुटबोल किलब का नाम है स्कॉर्टिस रेंजर वोमेन ठीक है एंड सी ब्लॉंग तू मनेपूर और यह बिलोंग कहां से करते हैं मनेपूर से नेस्ट कुश्चन आप का जाता है हाली में किस भारते खिलाडी ने वर्ड गेंज एथलेट ओफ दे यर 2019 को जीता है तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number 2 रानी रामपाल ने जो भारते महिला होकी टीम की कैप्टर है रानी रामपाल ने इसको जीता है और यह captain of woman होकी टीम है और यह बिलोंग करते हैं हरियाना को ठीक है next question आप कहा जाता है हाली में अंतराष्टे फुटबोल में सबसे अधिक गोल करने का रिकोर्ड किसने बनाया है तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number 3 क्रिस्टेन सिंकलेर क्रिस्टेन सिंकलेर ने 185 वा गोल करते ही विश्व रिकोर्ड बना दिया है सबसे अधिक गोल करने का 150 सिवा और यह कनाड़ा की रहने वाली है हाली में नेक्स कोशन हाली में प्यालतिय पैरा उलम्पिक समीति का अधिक किसे चुना गया है तो सही आंसर हो गया इसका option number 1 दीपा मलिक दीपा मलिक को हाली में पैरा उलम्पिक समीति का अधिक से चुना गया है तो 2019 में दो लोग प्रुसकार दिया गया था डिपा मलिक पैरा अथलेटिक है और हर्याने की रहने वाले दो जार निश्मिन राजिक बंदी ने प्रुसकार दिया गया तो यह मैंने अभी आपको पता है नेक्स कोश्चन आप का जाता है हाली में आश्ट्रियन ओपन टैनिज ग्रैंड स्लैम 2020 एकल का किताब किसनी जीता सही आंचर हो जाएगा ऑप्षन नंबर एक नौवाक जोकोविक नौवाक जोकोविक ने आश्ट्रियन ओपन जो कि देखो जैन्वरी में खेला जाता है टोटल चार ग्रैंड स्लैम के टैनिस ग्रैंड स्लैम के ले यह आपको पता ही है तो अब तो दूसरा आएगा थे पैसे दूसरा आजेगा फ्रेंश आएगा ठीक यह कहना फिला जाएका यह आपको रोपी जो रहे हैं वो डॉमिनिक थीम रहे हैं जो भी आस्ट्रीय के हैं और सोगे ग्रेंच्लेम के अरहे हैं तो ग्रेंचलेम को मैंने यहां देखो डिस्क्राइब क के दिखाया है कि कौन सा Grand Slam कहां खेला जाता है और यह जून जुलाई में खेला जाता है और यह ग्रास कोड घास के मैदान पर खेला जाता है और चोथा लास्ट जो आता है यूएस ओपन है अगस्त और सितंबर में यह भी हार्ड कोड पर पहला लास्ट का हार्ड कोड पर दूसरा आपका खेले और तीसरा आपका ग्रास कोड पर खेला जाता है यह आपको ध्यान रगना है अगर मैं बात करूं आगे की तो देखो अभी महिला एकल वगेरा के बारे म देख लिते हैं वैसे तो डवल का आता नहीं है मैंने डवल भी इसमें ले लिया है ठीक है अगर मैं सिंगल की बात करें नौाग जोकोविक शर्विया के और जो रनर अरप रहे हैं आश्टिया के डॉमिनिक थीम महिला की अगर बात करें तो सोफिया केनिन अमेरिका की और आप रहे हैं गवाइन मुगरोजा इस्पेन के वैसे तो सिंगल ही आते हैं जाया तर आप फिर भी मैंने डवल्स ले लिया आप वीडियो को स्क्रिप करके देख सकते हैं नेक्स आपका 36 सवे राष्टे खेल 2020 का आयोजन किस राज्ये में किया जाएगा तो इसका सयानतर हो ऑफशन अमबब 3 गोवा में गोवा की राजदानी पंजी में 36 सवे राष्टे खेल 2020 का आयोजन किया जाएगा और चीडयासी मैंने लिए एक बुल बुल है और इसको कहते हैं रवि गुल्ला बुल्ला ये इसको सुबांकर होंगा आपका प्रबुल में नाडा कि प्रुचुक्स्थ कुंु अजनसी नाडा कि ने निस्ट्र एट्ट्र सेम्दित है और नाडाई नाज़ोग्ष है तो उनको जो है यह प्रतिमन लगा देती हैं तो इसी तरह से वाड़ा होता है वाड़ा ने भी एक देश पर लगाया है डवलुएडी वह वर्ड हो जाता है वर्ड एंटी डोपिंगे नैस्नल है तो वह उसने किस पर लगाया रूस पर ध्यान रखना है ठीक है तो नाड़ा नैस्नल एंटी डोपिंग इसकी ब्रांड से अगर बात करें तो सुनील सिट्टी है हाली में आर्बियाई ने किसे मोद्रिक नीती एंपी सी का सेदस्य चुना है तो सही आंसर है ओप्शन नमबर तू जनक राज जनक राज ने जगह ली है वह एमडी पात्रा की लिए पहले पात्रा इस जगह पर थे अब एमडी पात्रा का प्रमोशन हो गया है और उनको डिप्टी गवर्णर आर्बियाई का बना दिया तो में भारत का उच्चा युक्त नियुक्त क्या गया है आसे आठ्ट कर नाधर हो जाएगा ओप्शन नमबर तू कनाड़ा थैं को बार भार अभी आपने देखा होगा इंडियन जो है हैं या किषी देश के जो अन्य देश में जो उच्चायूक्त की जाते हैं कभी मैं उच्चायूक्त बोल रहा हूँ मैं कभी इनको राजवत बोल रहा हूं विसकल की का अनbling ला स Efendimiz होता है जहाता संद्ध केंग कामेशान क met कंट्यी हैं को वेल्ट कंट्री एप wob़े कता सदारा शौक्त वेल्ट कंट्री बोल सकते हैं तो यह राजदूत और नोर्मल अगर नहीं किया जैसे नैपल के बात करें तो हम राजदूत बोलेंगे तो ठीक है कनाड़ा की राजानी ओडावा है और पी-एम जस्टिन टूड़ो और कि यहरा मुद्रा चैनेडें डोलर है तो आपको पते ही है हाली में गुपाल वागली को किस देस का उचायूक्त नयूक्त किया गया है कि तूसका सजयानत तो हो और थासे स्रीलंका में स्रिलंका में गोपाल बागले को चाहिक तो क्या चिलंका की राजानी आपको मैंने दोनों बताया है एक स्री जैवर्दने कोटे है और दूसरा जो आपको है वो कोलंबो पहले से थी तो नेस्ट कोस्टिंस की अगर हम बढ़ते हैं हाली में नेपाल में बारत का राजदूत कि गुलाम किसी का नहीं हो है सबसे important question है ठीक है तो यह किसी चुना गया है तो सही आंचरो जाएगा option नमबर थर्ड विनय मोहन क्वात्रा विनय मोहन क्वात्रा को नैपाल का राधूत चुना गया इसका मतलब जो है बिल्टेन ने इस पर सासन नहीं किया था नेक्स्ट आपक इसना को IBM के नए CEO के रूप में नुक्त किया गया है IBM की फुल फॉम के अगर बात करें इंटरनेशनल बिजनिस मशेन और यह क्या है इस इस मल्टिनेशन टेक्नोलोजी एंड कंसल्टिंग और गनाईज़शन विसीजे ट्रस्ट ब्रांड इन आईटी सेक्टर मतलब आईट तो इसका सही आंजर ओप्शन नंबर एक परमोद अगरवाल हाली में कोल इंडिया लिमिटेड के नए MD और CEO जो चुना गए हैं वो परमोद अगरवाल चुने गए हैं और कोल इंडिया लिमिटेड का जो हैड़कौाटर है वो कोल कत्ता में है नेस्ट आपका आजाता है हा इसका सही आंजर ओप्शन नंबर टू एम अजीत कुमार को हाली में CBIC का नया अध्यक्स एम अजीत कुमार को चुना गया है और CBIC के अगर बात करें फुल पॉम दा सेंट्रल बॉर्ड ओफ इंडारेक्ट टैक्सिस एंड कस्टम्स नेस्ट आपका आजाता है हाली में मौम्मन तोफिक अल्वी किस देश के नए परदान मंत्री बने हैं इसका सही आंजर ओप्शन नंबर थर इराक के हाली में मौम्मन तोफिक अल्वी जो है वो इराक के परदान मंत्री बने हैं तो यह पीम इन्होंने किसको किसके स्थीप दिया है और यह बन गए है कि नेस्ट आपका आ जाता है हाली में पूर्व मंत्री यस्वत सिन्हा की आत्म कथा रिलेंट नेस का विमोचन किस ने किया तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number two पर्णव मुखर जी तो पर्णव मुखर जी थे भारत के पूर राष्ट पती है इन्होंने इनका विमोचन किया है नेस्ट कुष्चन है हाली में जारी अंतराष्टे बोद्धिक संपदा सुचकांग 2020 में भारत कौन से इस्थान पर रहा है इसका सही आंतर आप्सन नमबर तू चालीस बारत आप चालीस वे नमबर पता 48 देशों की सूची ली गई थी प्रंतुश बार्ट 53 देशों की सू कूण सूअ100 बारत expectations का जा और बेंट कोन दोकम पर रहा है यह मतुत आपकंश मुष्चन है जह बाट से चैंक सीससा। 이런 हैं। से को सा सिर्ष पर रहा है। बेंगलूरू टॉंटॉम्टॉम ऑ्र जारी ट्राफिक इंडाइक से 2019 में सिर्ष पर रहा है। पर नो टोप 10 में भारत की तीन इसमें रहे हैं मैं आपको इस बारे में दिखाता हूं देखो 4 फोर शेर फोर सिटी आये हैं इसमें तो देखो कौन कौन से फोर सिटी हैं कि देखो पहला है बैंगलूरू उसके बाद चोथे नंबर पर मुंबाई है फिर पांच वे पूने हैं और फिर आठ वे डेली है ट्रैफिक मामले में कि सबसे ज़्यादा ट्रैफिक इन में मिलता है कि उसके बाद नेक्स कुस्चन आया था हाली में फिक्की ने भारत की जीडीवी कि दोजार बीस इकिस के लिए कितने रहने का अनुमान लगाया है और जो जो जार उननीश बीस का अनुमान था वह था फाइफ परसेंट फिक्की के दोवारा फिक्की फिल्पॉर्म फेडरेशन ओफ एंडियन चैंबर ओफ कोमर्स एंड इंडस्ट्री उसके बाद नेक्स क बीस इकिस में भारत जीडिपी कितने रहने का अनुमान लगाया है कि इसका सही आंजर हो जाएगा ओप्शन नमबर टू शिक्स परसेंट और आर्वेशन दोजार उननीश में जो लगाया था वह पांच परसेंट था और अब जो इस साल जो लगाया इनुन बीस इस में वह शिक्स परसेंट है नेस्ट आपका आजाता है फरवरी दोजार बीस में फिच दुआरा भारत की जीडिपी दोजार बीसिक्ष्क में कितनी रहने का अनुमान लगाया है इसका सियांजर हो जाएगा ओप्शन नमबर थर्ड फाइपॉइपॉइपॉइट शिक्स रेटिंग नेक्सक आपका हालिमे भारते ततरक्षक दिवस कब मनाया जाता है कि इसकी सियांजर ऑफ्शन नमबर 1 फाते ततरक्षक दीवस इंडियन कोस्टगार्ड डे जो मनाया जाता एंव को मनाया जाता है अब देखो कुस दिवस हम यहां ले ले लेते हैं उनके बारे में हम पड को भिस्व और्द हो मिन रचा आइड कि वैट लेंड दे मना आ जाता है और इसके थीम क्या । वेट लैंड अन्सटेश देवस मना आ जाता है और इसकी य हो और मैं रहूं नेक्ट कुश्चन आपका आजाता है हाली में किस देश ने चार फरवरी को अपना बहात्तरवा स्वेतंतरता दिवस मनाया है सही आंज रोजाएगा ओप्शन नमबर 4 सिलंका सिलंका ने अपना बहात्तरवा स्वेतंता दिवस बनाया है रहें सिलिंगा जो है वह डिश साषन से मुख्ति मिली थी इस कुश्चन आपका हाली में भाप्टा फिल्म पुरुषकार 20-20 में बैस्ट फिल्म का पुरुषकार किसे मिला रहे है तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑफसे नमबर 2 1970 है 1917 को नाइंटीन सेवंटीन को यह बाफ्टा पुरुषकार मिला है अब यह बाफ्टा होता क्या है इसके बारे में पढ़ लेते हैं यह 73 वा था देखो अगर ओसकर की बात करें तो नाइंटी टूवा था और यह बाफ्टा कि यह बृटिस फ्लिम अकारडिमी पुरुषकार malt हो ठीक है तो बैस्ट फिलिम जो है Θ Nah a हर बाफ्ट्र जो है वो जोख इनफ एक्टर्स जो है वह रनीं जेवलेकर तो मतलब देखो आपको ध्यान रखना है कि फैस्ट अक्टर और बैस्ट अक्टर एट्र जो है वह दोनो भी चेंज है और इन्हें किस मुई के लिए मिला है 1917 के लिए मिला है ठीक है कि नाइस कोश्चन आपका आजाता हाल ही में पैन गोरी लंकेश पुरुषकार 2019 के लिए किसे पत्रकार किस पत्रकार को चुना गया था सही आंजरो अप्शन नमबर टू यूसुप जमिल यूसुप जमिल को 2019 के लिए गोरी लंकेश पुरुषकार के लिए नामित किया गया है और 2013 के लिए जो किया गया था वो किया गया था रविश कुमार को हाली में विशुका सबसे बड़ा मेडेटेशन सेंटर कहां खोला गया है और चन्द बस्याँ अधिक जो जो मेडिटेशन मतलब जहां अधिक से अधिक लोग जो है ध्यान लगा से एक लाख से अधिक जो लोग है वहां ध्यान लगा सकते हैं अपना नैक्टा हाल ही में स्यांजर नमबर थर्ड हरियाना में होगा साथ से एक लाख से इस में चेंट हिमाचल परदेश को रखा गया है के यृ नग्ट कॉरिजन है हाल इमें कोरोना वायरस के कारन वैस्विक आपतकाल की घोषणा किसनगी तो सबसेद्ट और फोनेएंड ऑपसून नमबर टू डज्वन एचों इंवगेसट और फडिशन ने जास्वेति आपतकाल की घोषणा करती है कोरोना वायरस के चलते तो इसकी फुल पॉम वर्ड हैल्थ और्गनाईशन हैड़कॉर्टर गवेना स्विट्जर लैंड और प्रिशिडेंट जो है डबल वेच्चो के वह है थेड्रस थेड्रस एधनोम नेक्स्ट आपका कोशन आयता हाली में कौन सा देश यूरोपियन यूनियन से अलग हो गया ह तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओफसन नमबर फॉर बिल्टेन हाली में बिल्टेन जो है यूरोपिय यूनियन से अलग हो गया है अब यूरिटे अब जो इसमें 27 सेदस्य हैं पहले 22 थे तो इसका हैड़कॉर्टर बुर्शेल्स बेलिंगम में हैं ठीक है परदान मंत्री मात्र वंद्र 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 योजना को लागू करने वाला कौन सा राज्य शिर्ष पर रहा है तो इसका सही आंसर हो जाएगा ओप्शन नमबर थर्ड मध्य परदेश सरकार ने परधान मंत्री मात्र वंद्र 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 योजना लागू करने वाला जो राज्य शिर्ष पर है वो है मध्य परदेश नेक्स कोशन आपका आजाता है हाली में किस देश ने पुने कोमन वेल्थ देशों की सदस्यता ग्रैन कर ली है मालदेव ने मालदेव की राजदान ही है माले मालदेव ने बीच में कोमन वेल्थ ग्रैन से हट गए थे वह सद्यत्यता अत्याग दी थी अब दुबारे से नोने ग्रैन कर लिए नेक्स्ट आपका हाली में जस्वन सिंहक कवल का निधन हो गया है वो क्या थे इसका सही आंदर हो जाएगा उप्शन नमबर एक वो हाली में सरकार ने किस तीसरी प्राइवेट टरेन चलाने की गोसना की है तो सही आंसर हो जाएगा option number 3 हम सफर एक्सप्रेज जो कि वारांसी से इंदोर तक चलेगी अगर तीसरी की बात करिए तो पहली दूसरी भी चली होगी तो पहली जो प्राइवेट ट्रेनर जिसका नाम है तेजस वह कहां से चलिए लखनाव से दिल्ली के लिए दूसरी जो प् मुंबई से एमदाबाद के लिए चलिए और तीसरी वारांसी से इंदोर के लिए चलिए ध्यान रखना है यह question पूछ सकता है कि नेक्स कोशन आपका हाली में 11 वर defense expo 2020 कि शहर में हुआ यह मैं आपको बीच में बताया था कि expo दो बताएं कि एक मैंने आपको बताया है Veteran Manufacturing Hub को कि हा अचर way का कारिकरम लॉंच किया है तो ये इसका क्या है दूसरा कि euid का Kari Year का क्या है यूवी का कायर्स अगर बच्चे नाइन क्लास में जैसे पोच्चते तो इसका नहीं महत को कुछ सीखने का ठीक है नाइन क्लास के बच्चों को तो ये इसका दूसरा你在 कारेकर दूसरा वह है संस्क्रण यूवी करें कि यूवा वैग्यानी कारेकरा में इसमें इसका मक्सित बच्चों को स्पेस टेक्नोलोजी और स्पेस साइंस की चीज़ों के बारे में जागरूप करना होता है है आपका हाली में भारत और बंगला देश के बीचिंस शन्या संपरिति का 9 जमपरिती का match कहां काँधि करे संपन किया गया है तो स्याहंसरी और भारत और बंगला देश के बीच जो अभ्यास कहा है ज्यल्क शंति करना है और यह तो इसका सही आंसर हो जाएगा option no.3 कोलकाता में कोलकाता में मतला अभ्यास का योजन क्या है और ये एक तटिया अभ्यास था शुरक्षा अभ्यास ठीक है और next question आपका जाता है हाल ही में सरकार ने 24 तक कितने नय हवाई अडे भारत में विक्षित करने गोशन किए तो इसका सही आंसर हो जाएगा option no.4 फोड़े अभारत सरकार ने थोजाट चोड़े तक सो नय हवाई अड़े विक्षित करने की गोशना की है नेस्ट आपको आजाता है करमचारियों की सिकायत के निवारें के लिए संतुष्ट नामक पोर्टल किस ने शुरू किया है कौन सा पोर्टल है संतुष्ट ध्यान रखना है सही आंजर ओप्सन नंबर तू हो जाएगा सिरम मंत्राली सिरम मंत्राली नहीं किया है नेस्ट कुश्टन है आपका हाली में किस देश के बैंक गवर्णर को एशिया प्रांथ छेतर के सेंट्रल बैंक ओपड़ा येर 2020 चुना गया है तो इसका सैयान ज़र हो जाएगा ओप्सन नंबर फॉर भारत जो भारत के गवर्णर है सक्तिकान दास उन्हें सेंट्रल बैंकर ओपड़ा येर 2020 के लिए चुना गया है आर्वाइक के गवर्णर जोड़े 25 नेक्स्ट आपका जाता हाली में कहां काला गोड़ा मोट्सव के 21 संस्क्रन का योजिन किया गया है इसका सैयान ज़र ओप्सन नंबर तू काला गोड़ा मोट्सव जो यह मुंबाई में किया गया है और यह बीश्व भी वहीं पी किया नेक्स्ट है हाली में भारत और दक्षिन कोरिया के बीच मंत्री इस्तरिय वारता कहां संपन्द की गई तो इसका आंसर आपको comment box में बताना है कि हाली में अपका आज आता है 화 lee में किस देश ने भारतिया प्रियेट को पर सतत विकास कर लगाने की घोशनक की है तो इसका सही आंदर ओप्शन नमबर थर्ड बोटान हाली में बोटान ने भारत अब से पहले भारतों जो परियाटक थे उन पर कोई टैक्स नहीं लगता था अब उन्होंने टैक्स लगाने की गोशना कर दिया बोटान ने कि नैस्ट आप कायाता है हाली में बारते ओलंपिक संग ने टोक्यो ओलंपिक के भारत का सद्वावना दूद किसे बनाया है उसका सही आंदर हो जाएगा ओप्शन नमबर तू सोरव गामगुली को जो की अब बीसी स्याई के अध्यक्ष भी हैं नैस्ट कुस्चन है फरवरी फरवर किसे औरफासिकल स्वाइन फीवर का ठीका विख्षीत किया है कि इसका सही आंदर हो जाएगा ओफिशन नमबर फरस्ट भारत ने Classical Fiber Swine Fever का जो टीका है वो विखिषित किया है Swine Fever Swine Fever जो Flu होता है तीके का निर्मान क्या है IVRI Indian Veterinary Research Institute जिसने किया है और यह उत्तर प्रदेश में है और यह उत्तर प्रदेश के कहा है बरेली में नेक्स्ट हाली में किस राज्ये ने में मुक्ति कारवा अभ्यान चलाया है इसका सही आंदर option नमबर एक राजिस्थान ने राजिस्थान ने मुक्ति कारवा अभ्यान चलाया है और इसमें है क्या कि चाइड लेवर और मानव तसकरी के प्रति लोगों को जागरुख करने के लिए अभ्यान चलाया गया है तो आज की वीडियो कंप्लेट होई अगर आपको वीडियो हमाजी अच्छी लगए तो प्लीज से लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें देखो वीडियो बहुत महनत से बनाई जाती है ठीक है तो प्लीज एक लाइक तो परद्या करें और चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं जो लोग नए हैं ताकि आपको नएने चीज़ें मिल सकें और एक जानकारी मैं आप कोड देदू इस पर इसी तरह से मैथ सब्सक्राइब करेंगे दो चार दिन में देखो कोरोना वायरस चल रहा है तो इससे थोड़ा सा अभी घवराएवे हैं उसके बाद जो है हम अपनी क्लास चलाएंगे ठान्यवाद